नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9 news. amit shah अब सामने आते हैं। पहले तो जब हार उनको दिखाई दे गई थी तो उसके बाद तो वो संसद तक नहीं पहुंचे थे। संसद में बजट सत्र के दौरान उनकी ही चर्चा हो रही थी कि कहाँ है amit shah. निर्मला सीतारमण जब संसद में बोल रही थी और भी भारतीय जनता पार्टी के मंत्री बोलते हुए नजर आ रहे थे, तो लोगों के सिर्फ एक ही शब्दों का इस्तेमाल करते हुए देखे गए थे कि amit shah कहाँ गायब हैं। वो कभी संसद में आने से चूकते नहीं थे, हमेशा संसद में ज़रूर मौजूद होते थे और प्रश्नकाल के दौरान तो खासकर मौजूद होते थे, लेकिन amit shah वहां पर दिखाई नहीं दे रहे। क्या हार का डर और सदमा उन्हें इतना गहरा लगा है कि जिसके चलते वो संसद तक नहीं पहुंचे? amit shah जैसे ही परिणाम आए थे और जहां भारतीय जनता पार्टी 8 सीटों पर सिमट कर रह गई थी, उसके बाद से ही amit shah का ना ही कोई बयान आया था, ना ही वो दिखाई दिए थे और ना ही कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, ना ही कोई भी भारतीय जनता पार्टी की तरफ से बयान देता हुआ नजर आया, सिर्फ और सिर्फ मनोज तिवारी के अलावा। तो अब ऐसे में इतने दिनों बाद जाकर amit shah ने चुप्पी तोड़ी है और ये चुप्पी और हार का सदमा उन्हें इतना लगा है कि अब वो अपनी ही पार्टी को उलझाते हुए दिखाई दे रहे हैं। amit shah एक तरफ तो कहते हैं कि देश के गद्दारों और भारत पाकिस्तान वाला जो शब्द इस्तेमाल हमारी पार्टी में से कुछ मंत्रियों ने किया था, ऐसे शब्दों से बचना चाहिए, इन शब्दों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। एक तरफ तो ये सफाई पेश करते हैं, दूसरी तरफ कहते हैं कि शांतिपूर्वक तरीके से अगर कोई धरना धर रहा है तो वो उसका अधिकार है, ये उसका अधिकार है कि वो शांति से बैठकर विरोध दर्ज कर सकता है। अगर वो विरोध दर्ज कर सकता है तो फिर क्यों आप उनके मौलिक अधिकारों को दबाते हुए नजर आ रहे हैं? क्यों उन्हें लड़ने नहीं दे रहे और क्यों आप उनकी बातों को नहीं मान रहे? लगातार सामने नागरिकता संशोधन कानून को लेकर जो लोग अपनी आवाज उठा रहे हैं, अंबेडकर के संविधान को बचाने की बात करते हैं, भारत एकजुटता की बात करते हैं, तो वहां पर आप खुद ही उनके मौलिक अधिकारों को छीनते हुए उनकी संपत्ति जब्त करने के आरोप लगाते हैं, उनसे वसूली की जाती है, उन पर डंडे बरसाए जाते हैं।
पुलिस कर्मियों को ऐसी सलाह दी जाती है जिसके जरिए उन लोगों के हौसले टूटे और वो धरने से भाग जाएं या वो डर जाएं। आप खुद ही कहते हैं कि उन्हें अपना हक है बोलने का, लेकिन आप उनकी आवाज़ों को आगे तक नहीं पहुंचने देते, दबा देते हैं। बार बार आपने तंज कसा दिल्ली चुनाव में, आतंकवादी हैं, देशद्रोही हैं, तमाम तरह के आरोप लगे। अब आप सफाई पेश करते हैं, तो इस सफाई को ही लेके बॉलीवुड के एक डायरेक्टर हैं, प्रोड्यूसर हैं, anurag kashyap, वो हमेशा से अपनी बेबाक तरीके से बोलते हुए नजर आते हैं, सरकार को घेरते हैं। पहले जब जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में हिंसा हुई थी तब भी anurag kashyap सामने आए थे और उन्होंने अपनी आवाज़ बुलंद की थी और कहा था कि नकाबपोशों को अभी तक ना पकड़ा जाना और शरजील इमाम का पकड़ जाना, जिसको लेकर ये कहा गया था कि असम को लेकर भड़काऊ बयान दिए थे, जिसको लेकर अभी तक कोई पुख्ते तौर पर सबूत सामने नहीं आए हैं, लेकिन वो अभी भी जेल में है। उसकी गिरफ्तारी तुरंत हो जाती है, लेकिन जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में जो नकाबपोश घुसते हैं उसको लेकर कोई भी त्वरित कार्यवाही नहीं की जाती। तो ऐसे में anurag kashyap कहते हैं कि याद रखना क्या कहा है amit shah, जो भी कह रहे हैं उसे लिख लीजिए, क्योंकि मनोज तिवारी ने तो अपना ट्वीट भी सेव करके रखा था जब दिल्ली चुनाव हुआ था और कहा था कि इसको संभाल के रखिएगा, आगे काम आएगा। तो आप भी इनके इस बयानों को ज़रूर संभाल के रखिए, आगे आपको बहुत काम आएगा कि किस तरीके से झूठ फैलाया था और झूठ के बाद और खुद ही पलटते हुए भी दिखाई देंगे। तो anurag kashyap के इस बयान को लेकर आपका क्या कहना है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मुझे दीजिए इजाज़त और ऐसी बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए SPN9 news.